मार्केट की गिरावट में कौन से स्टॉक्स हैं जिनके अंदर हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए देख सकते हैं एंड कौन से लेवल्स पे हमें उन्हें बाय करना चाहिए, देखेंगे हम लोग आज के वीडियो में। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द Investographers लिख दो, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है एंड चैनल की ग्रोथ में काफी ज्यादा हेल्प हो जाती है। अब स्टॉक्स के ऊपर आने से पहले जल्दी से मैं थोड़ा सा nifty के चार्ट पैटर्न के ऊपर आपको एनालिसिस देना चाहूंगा कि nifty के अंदर मेरा पर्सनल व्यू इस टाइम पे क्या बन रहा है एंड क्या सिचुएशन हमें nifty में आने वाले दिनों में या आने वाले वीक्स के अंदर देखने को मिल सकती है। सबसे पहले सबसे बेसिक अगर हम कंसेप्ट यूज करें, जो ट्रेंड का हमारा कंसेप्ट होता है, तो क्लियरली हम nifty के अंदर इस टाइम पे देख, देख सकते हैं कि जो मेजर स्विंग्स nifty के अंदर मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म फ्रेम पे बनते हैं, उनके अंदर हम क्लियरली देख सकते हैं कि एक हायर हाई बना, उसके बाद हमें उसके बाद एक लोअर हाई बनता हुआ दिख रहा है, जो कि एक बुरा साइन होता है, जो कि एक नेगेटिव साइन होता है। बट उससे भी ज़्यादा नेगेटिव साइन होता है जब आपका एक मेजर स्विंग का लो ब्रेक होता है। अगर हम यहाँ पे क्लियरली देखें तो मेजर यहाँ पे जो हमें स्विंग लो देखने को मिल रहा था, ऑलमोस्ट 16,400 के लेवल पे हमें यहाँ पे एक स्विंग लो देखने को मिला, जो कि फाइनली हमें ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को ब्रेक होता हुआ दिखा। अगेन उस दिन हमें ब्रेक होता दिखा तो थोड़ा सा हम फिर भी उसको लाइटली ले सकते थे, क्योंकि उस दिन वॉर की अनाउंसमेंट हुई थी, तो हो सकता है मार्केट हमें ज़्यादा पैनिक करता हुआ दिखा हो। बट उसी के बाद अगर हम देखें तो जो बाउंस बैक आया, मार्केट बाउंस बैक को सस्टेन नहीं कर पाया एंड वापस से हमें मार्केट नीचे आता हुआ दिखा। एंड जो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी यानी जिस दिन वॉर अनाउंस हुआ था, जिस दिन वॉर स्टार्ट हुआ था, उसका लो भी हमें इंट्राडे बेसिस पे ब्रेक होता हुआ दिखा। तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉशियस होने वाली बात है, काफ़ी ज़्यादा बियरिश और काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव सेंटिमेंट को इंडिकेट करने वाली चीज़ है। अब थोड़ा सा अगर हम देखें कि पॉजिटिव साइड हमें क्या मूवमेंट इसमें आ सकता है या पॉजिटिव साइड हमें क्या एक थोड़ा सा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है, तो अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे एक लोअर साइड पे ट्रेंड लाइन देखें तो हमें अगर ऑलमोस्ट हम इसके जो हाई हैं उनको अगर मैच करते हैं और इसके जो लोज हैं उसको अगर मैच करते हैं तो काइंड ऑफ हमें एक हल्का सा चैनल टाइप पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। तो हो सकता है कि nifty हमें यहाँ पे एक सपोर्ट देता हुआ दिखे एंड यहाँ से अगर एक बाउंस बैक आता है और अगर nifty 16,800 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर की साइड हमें सस्टेन करता हुआ अगर nifty दिखता है तो हो सकता है कि शॉर्ट टर्म के अंदर हमें nifty में एक 17,500 या ऑलमोस्ट हो सकता है कि मार्केट के अंदर एक काफ़ी बड़ा मोमेंटम आता है तो 18,000 तक भी मोमेंटम हमें nifty का जाता हुआ दिख सकता है। बट अगेन ओवरऑल बेसिस पे अगर हम देखें तो nifty का जो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड हमें बनता हुआ दिख रहा था वो हमें इस टाइम पे वीक होता हुआ दिख रहा है एंड इसी वजह से हमें थोड़ा सा कॉशियस रहना है। एंड पर्सनली जो मेरी स्ट्रैटेजी इस तरह के मार्केट में होगी, अगर हम मैक्रो फैक्टर्स को इस टाइम पे देखते हैं तो मैक्रो फैक्टर्स चाहे आप लिक्विडिटी के बेसिस पर देखो, चाहे आप अदर एसेट क्लासेस के बेसिस पे देखो, चाहे आप बॉन्ड्स के बेसिस पे देखो, चाहे आप गोल्ड के बेसिस पे देखो, या फिर आप कमोडिटीज़ के बेसिस पे देखो, चाहे आप क्रूड के बेसिस पर देखो, तो मैक्रो बेसिस पर हमें मार्केट बिल्कुल भी स्ट्रांग नहीं दिख रहा है एंड शॉर्ट टर्म में आने वाले दो चार महीनों के लिए मार्केट हमें पॉजिटिव नहीं दिख रहा है। तो अगर शॉर्ट टर्म के अंदर मार्केट सडनली कोई हमें रैली देता है, सडनली कोई रिवर्सल देके ऊपर की साइड 500 या 1000 पॉइंट तक का मूव हमें देता है, तो हमें कॉशियस रहना होगा ऐसे मार्केट के अंदर। एंड साथ ही साथ अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में कोई पोर्टफोलियो में आपके कोई स्टॉक्स हैं जो बहुत ज़्यादा गिर चुके हैं या बहुत ज़्यादा वीक इस टाइम पे चल रहे हैं। तो अगर कोई ऐसा मेजर बाउंस बैक हमें मार्केट में देखने को मिलता है तो वहाँ पे आप सेल ऑन राइज वाली अपॉर्चुनिटी यूज़ कर सकते हो कि मार्केट में अगर सडनली कोई राइज आता है तो आप अपनी पोजीशंस को हल्का करने के लिए देख सकते हो, या फिर हो सकता है कई सारे लोग हैं जिन्होंने कोई पोजिशनल ट्रेड्स लिए थे जो उनके फंस गए हैं, काफ़ी लोअर लेवल्स पे हैं और आपसे एग्जिट नहीं किया जा रहा है, तो अगर मार्केट में कोई एक बाउंस बैक आता है तो आप सेल ऑन राइज की अपॉर्चुनिटी उसके अंदर देख सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल nifty के अंदर ये पर्सनली मेरा व्यू बन रहा है, जो मेजर सपोर्ट लेवल्स हमारे nifty के लिए रहेंगे वो ऑलमोस्ट पहला सपोर्ट लेवल रहेगा अराउंड 15,500 का, एंड अगर वो वाला जोन भी हमें ब्रेक होता हुआ दिखता है देन nifty हमें इजीली ऑलमोस्ट 14,000 से 14,500 के जोन में आता हुआ दिख सकता है। पर्सनली मेरे लिए 14,000 से 14,500 का जोन काफ़ी रियलिस्टिक है, काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल मुझे दिख रहा है, क्योंकि अगर हम एक प्रैक्टिकल थियरी भी यूज़ करें कि जब भी मार्केट में एक बड़ी रैली आती है डेढ़ से दो साल के लिए तो जनरली मार्केट हमें 25% तक अराउंड अराउंड करेक्ट होता हुआ दिखता है। तो राउंड फिगर में अगर हम मार्केट के टॉप से 25% मार्क करते हैं तो राउंड फिगर में हमें 14,000 के आसपास वो आता हुआ दिखता है। तो 14,000 काफ़ी प्रैक्टिकल दिख रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या ये करेक्शन क्विक होता है और हमें एक या डेढ़ महीने के अंदर होता हुआ दिखता है, या ये करेक्शन थोड़ा लंबा चलता है और धीरे धीरे होता है, एंड तो शायद हमें ये थ्री टू सिक्स मंथ्स भी करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है अगर करेक्शन धीरे धीरे बाउंस बैक के साथ होता रहता है। इसी के साथ अब हम कुछ ऐसे स्टॉक्स के ऊपर आ जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्टॉक्स हैं, काफ़ी ज़्यादा ओवर द ईयर्स काफ़ी सालों तक ये हमें कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स की तरह निकल कर के आए हैं। तो जब भी मार्केट के अंदर करेक्शन होता है हमारा सबसे पहला फोकस ऐसे कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स के ऊपर होना चाहिए जो जनरली ज़्यादा डिप नहीं देते हैं, जो कभी-कभी साल या दो साल के अंदर कोई अच्छा डिप देते हैं। तो सबसे पहले हमें उनके ऊपर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक्स होते हैं जिनके अंदर हमें करेक्शन के अंदर अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है लॉन्ग टर्म के लिए, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए। तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा वो है पिडिलाइट। पिडिलाइट का अगर हम लोग इस टाइम पे चार्ट पैटर्न देखते हैं तो क्लियरली आप देख सकते हो कि पिडिलाइट हायर लेवल से हमें एक अच्छा खासा करेक्शन ऑलरेडी दे चुका है। जो प्रीवियस इसने अपना हाई बनाया लाइफ टाइम हाई, वहाँ से अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट हमें 20% तक पिडिलाइट करेक्ट होता हुआ ऑलरेडी दिख चुका है। बट अभी भी अगर हम देखें तो पिडिलाइट थोड़ा सा हमें वीक दिख रहा है। 200 ईएमए का जोन इसने रिसेंटली ब्रेक किया है। अगर मेजर लेवल की मैं बात करूं, जो अगला इसका मेजर सपोर्ट लेवल की तरह काम करेगा वो इसका 2170 के आसपास, यानी राउंड फिगर में आप 2200 का रख सकते हो। तो राउंड फिगर में 2150 से 2200 का जो जोन है वो एक इसके लिए मेजर सपोर्ट का काम करेगा। बट अगर ये वाला लेवल ब्रेक होता है देन हमें one once in a life time या वंस इन अ ईयर वाली आपको गोल्डन अपॉर्चुनिटी इसमें मिल सकती है। और अगर पिडिलाइट हमें करेक्ट होता हुआ दिखता है तो मोस्टली चांसेस हैं कि पिडिलाइट हमें 1800 टू 1900 तक आता हुआ दिख सकता है। जिस तरीके से अगर आप मैक्रो फैक्टर्स को अगर स्टडी करते हो तो आपको दिख रहा है कि जिस तरीके से इन्फ्लेशन हमें इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है, जिस तरीके से सप्लाई साइड इन्फ्लेशन हमें आता हुआ दिख रहा है, रॉ मटेरियल्स के कॉस्ट हमें इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं, तो क्योंकि पिडिलाइट एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस के अंदर है, मैन्युफैक्चर करता है प्रोडक्ट्स को, तो ऐसे के अंदर काफ़ी हद तक चांसेस हो सकते हैं कि पिडिलाइट में हमें इतना बड़ा करेक्शन भी देखने को मिले एंड ये एक काफ़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमारे लिए हो सकती है। अगर पिडिलाइट हमें 18 टू 1900 के जोन में मिलता है तो डेफिनेटली पिडिलाइट को अपने रेडार पर रखना है। एंड अगर वहाँ पे आप लोगों ने बाय नहीं किया एंड अगर वहाँ से मार्केट रिवर्सल देना स्टार्ट करता है तो ये काइंड ऑफ आपका रिग्रेट बन जाएगा जब आप दो साल चार साल बाद देखोगे कि पिडिलाइट एक बार 1800 के लेवल पे आया था, वहाँ पे हमने बाय नहीं किया। तो ज़रूर इसको अपने रेडार पे रखना है एंड ब्लाइंडली बाय नहीं करना है। 1800 के लेवल पे हम वेट करेंगे पिडिलाइट को स्टेबल होने का, स्टेबल होने के बाद वो ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तो हम लोग ऐड करेंगे, अदरवाइज अगर और करेक्ट होता है देन हम लोग और लोअर लेवल पे उसको बाय करने के लिए देखेंगे। बट पिडिलाइट को डेफिनेटली अपने रेडार पे रखना है अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो। इसके बाद अगले स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जो अगेन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स का one of the favourite stock है, उसका नाम है एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स का अगर हम चार्ट देखें तो इस टाइम पे जिस तरीके से क्रूड ऑयल के अंदर हमें काफ़ी तेज़ी से रैली आती हुई दिख रही है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस हमें काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं। अगर आप क्रूड ऑयल का चार्ट देखो तो ऑलमोस्ट 2011 का जो उसने हाई बनाया था उस वाले लेवल को भी क्रूड ऑयल ने रिसेंटली ब्रेक कर दिया है एंड अब ऑलमोस्ट वो अपने 2008 के हाई तक को टच करने जा सकता है। हालांकि वो अभी काफ़ी दूर है, बट हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा हाई सिचुएशन बनती है, सप्लाई साइड बहुत ज़्यादा कट ऑफ रहता है, तो हमें अपने 2008 के हाई तक भी क्रूड ऑयल यानी ऑलमोस्ट 140-50 के डॉलर्स तक भी जाता हुआ दिख सकता है। तो हम लोग उसका वेट करेंगे। अगर ऐसा कुछ होता है देन हमें पेंट सेक्टर की जो कंपनीज हैं उनके अंदर बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल सकती है लॉन्ग टर्म के लिए उनको पिक करने के लिए। One of the best companies जो पेंट सेक्टर के अंदर है वो है आपकी एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स को अगर रिसेंटली हम लोग देखें तो यहाँ पे अगर आपको याद हो तो जब ये 200 ईएमए ब्रेक कर रहा था तो काफ़ी सारे लोग इसको बाय करने के लिए पूछ रहे थे, बट उस टाइम पे हमने बोला था कि अभी क्रूड ऑयल जिस तरीके से भागता हुआ हमें दिख रहा है, क्लियरली हमें एशियन पेंट्स में एक अच्छा करेक्शन देखने को मिल सकता है। एंड पिछले तीन दिन में अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट तीन ही दिन के अंदर हमें अगर हम ध्यान से देखें तो प-, 10 से 15% ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 13-14% का करेक्शन देखने को मिला। यहाँ पे अगर हम पैटर्न की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न हमें बनता हुआ दिखा। And generally head and shoulder pattern का जो टारगेट होता है वो उसके हेड की जो हाइट होती है, ऑलमोस्ट अगर आप यहाँ पे देखो तो ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स की इसकी हाइट है। उसको अगर हम नीचे लेकर के आते हैं तो ऑलमोस्ट आपका जो बेस बनता है 2400 के जोन के आसपास बनता है। एंड अगर सपोर्ट और रेजिस्टेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो 25 से 2400 का जो जोन है वो इसके लिए एक मेजर सपोर्ट जोन की तरह काम करेगा। तो अगर एशियन पेंट्स हमें 24 2500 के जोन में डिप देता हुआ दिखता है तो डेफिनेटली हम इनिशियल बाइंग 20-25% वहाँ पे कर सकते हैं। एंड अगर वहाँ पे स्टेबलाइज होकर ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तो बाकी का इन्वेस्टमेंट भी हम लोग ऐड करेंगे। अदरवाइज अगर हमें क्रूड भी इंक्रीज होता दिखेगा और एशियन पेंट अगर कंटिन्यू करेगा फॉल तो फिर हम और लोअर लेवल पे इसको पिक करने के लिए देखेंगे, जैसे कि 1800 टू 1900 का लेवल। अगेन मैं बता दूं कि क्रूड के अंदर जो रैलीज आती है वो कभी-कभी आती है, कुछ सालों में एक दो बार आती है, एंड वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है ऐसे स्टॉक्स को पिक करने के लिए, क्योंकि अगर एक अच्छी कंपनी है तो उस अच्छी कंपनी का जब भी बुरा वक्त आता है वो एक इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका होता है। तो हमेशा कोशिश करो कि जब भी मार्केट में बुरा वक्त आए वहाँ पे आप अच्छी कंपनीज को पिक करो जो आपको पता है कि छः महीने बाद, एक साल बाद, दो साल बाद जब भी बुरा वक्त गुजर जाएगा उसके बाद वो कंपनीज बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से वापस से अपनी ग्रोथ को कंटिन्यू करेंगी। एंड ऐसे के अंदर फ़ायदा क्या होता है कि जो छोटे प्लेयर्स होते हैं, अब अगर पेंट सेक्टर का हम एग्जांपल ले लेते हैं तो पेंट सेक्टर के अंदर अगर कोई छोटा प्लेयर है, अनऑर्गेनाइज्ड प्लेयर है या छोटी कंपनी है जो अगर छः महीने या एक साल तक सिचुएशन इंप्रूव नहीं होती है तो वो अगर सर्वाइव नहीं कर पाती, अगर वो कंपनी बंद हो जाती है, तो जब वापस से सिचुएशन इंप्रूव होगी, वापस से जब मार्केट के अंदर डिमांड आएगी, तो क्योंकि वो कंपनी ऑलरेडी अपना बिजनेस बंद कर चुकी है तो उसका बिजनेस भी बड़ी कंपनीज जैसे एशियन पेंट, बर्जर पेंट्स की तरफ वापस से आएगा। तो जब भी मार्केट में बुरा वक्त आता है, हाई इन्फ्लेशन सिचुएशन आती है, कोई ग्लोबल फैक्टर्स की वजह से बहुत ज़्यादा मार्केट में करेक्शन हमें देखने को मिलता है, तो वहाँ पे सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी ऐसी कंपनीज के ऊपर होना चाहिए जो आपको पता है कि बुरा वक्त सर्वाइव कर लेगी, क्योंकि जो भी कंपनीज बुरा वक्त को सर्वाइव कर लेगी वो आगे फिर विक्टोरियस निकल के आएंगी और काफ़ी अच्छी रैली हमें आने वाले सालों में दे सकती है। इसी के साथ हम लोग आते हैं अपनी थर्ड कंपनी के ऊपर जो कि है हिंदुस्तान यूनिलीवर। अब जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि अक्टूबर के टाइम से ऑलमोस्ट हमें एफएमसीजी कंपनीज के अंदर काफ़ी अच्छा करेक्शन देखने को मिल रहा है। एंड हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर देखें अगर हम लोग तो कितना ब्यूटीफुल हमें करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट अगर हम हायर लेवल से देखें तो थर्टी परसेंट तक हमें करेक्शन यहाँ पे देखने को मिला है। तो ऑलरेडी आपको कंपनी थर्टी परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रही है। अगर मैं इसके मेजर सपोर्ट की बात करूँ जहाँ पे ये ईजिली हमें आने वाले दिनों में आती हुई दिख सकती है, वो रहेगा इसका नाइनटीन हंड्रेड का सपोर्ट। अगर नाइनटीन हंड्रेड के लेवल पे हिंदुस्तान यूनिलीवर आती है तो आप फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट तक बाइंग डेफिनेटली इसमें कर सकते हो। एंड अगर उसके बाद करेक्शन हमें और कंटिन्यू होता हुआ दिखता है, ज़्यादा गिरावट और कंटिन्यू होती हुई दिखती है, देन अगेन वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी, उसको हमें मिस नहीं करना है। बट हिंदुस्तान यूनिलीवर का जो मेजर लेवल है जो आप अपने रेडार पर रख सकते हो वो रहेगा नाइनटीन हंड्रेड का लेवल। एंड उसके बाद अगर आपको रेडार पर रखना है तो सिक्सटीन हंड्रेड फिफ्टी, सेवनटीन हंड्रेड के लेवल को भी आप अपने नज़र पर रख सकते हो। हिंदुस्तान यूनिलीवर के बाद हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट कंपनी के ऊपर जो अगेन ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हैं लार्ज कैप के अंदर मार्केट की फेवरेट कंपनी है बजाज फाइनेंस। और काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जो मुझे अभी तक ये समझ नहीं आता कि काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने बजाज फाइनेंस के अंदर इन्वेस्ट नहीं किया है। uh, क्यों नहीं किया, मुझे लिटरली इसका कोई रीज़न समझ नहीं आता कि इन्वेस्टर्स ने क्यों नहीं किया रिटेल ने। शायद उसका एक रीज़न हो सकता है कि थोड़ा हाई टिकट स्टॉक है, पाँच छः हज़ार रुपये का स्टॉक है, तो रिटेल इन्वेस्टर्स को ऐसा लगता है कि पाँच छः हज़ार रुपये के स्टॉक परफॉर्म नहीं करते हैं। बट उसी का मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि अगर आप टू थाउजेंड सिक्सटीन के टाइम पे बजाज फाइनेंस का प्राइस देखो तो अभी आपको दिखता है कि टू थाउजेंड सिक्सटीन में उसका प्राइस हज़ार रुपये था, बट टू थाउजेंड सिक्सटीन में भी उसका प्राइस पाँच हज़ार रुपये के अराउंड था। उसके बाद वो स्प्लिट हुआ, उसमें बोनस आया, इस वजह से वो अभी हमें एडजस्ट होकर के थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस दिखता है। तो एक चीज़ हमें मिस नहीं करनी है कि जो मुझे लगता है कि retail investor high ticket stocks जो होते हैं, जो थोड़े महंगे स्टॉक्स होते हैं, उनको देख करके सोचते हैं कि इनमें ग्रोथ ऑलरेडी हो चुकी है, अब क्या ग्रोथ होगी। ऐसा नहीं होता है। बजाज फाइनेंस की अगर आप ग्रोथ देखो ओवर द ईयर्स तो शायद ही कोई ऐसे स्टॉक्स होंगे जिन्होंने इसको आउट परफॉर्म किया। In fact small cap mid cap के अंदर भी बहुत कम स्टॉक्स होंगे जिन्होंने बजाज फाइनेंस को आउट परफॉर्म किया है। तो आपको कभी भी किसी लार्ज कैप स्टॉक को देख करके ये नहीं सोचना है कि ये परफॉर्म नहीं कर सकता है। Over the longer term term frame large caps generally small cap mid cap को ऑन एन एवरेज बीट कर देते हैं, क्योंकि small cap and mid cap के अंदर फेलियर की जो रेट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो आपको अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना है तो आपको मेजोरिटी ऑफ द अमाउंट अपना लार्ज कैप में ही इन्वेस्ट करना चाहिए, अच्छे लार्ज कैप्स के अंदर जिनमें अभी भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो बजाज फाइनेंस की अगर मैं बात करूँ तो बजाज फाइनेंस अगर आप देखोगे तो बहुत रेयरली अपने 200 ईएमए जोन को ब्रेक करता है। जनरली अगर 200 ईएमए जोन को ब्रेक करता है तो इमीडिएटली एक या दो दिन में हमें बाउंस बैक देता है। अगर इस टाइम पे हम देखें तो वापस से बजाज फाइनेंस ने 200 ईएमए जोन को ब्रेक किया है और अगर ये कंटिन्यू करता है यहाँ पे अपनी गिरावट, अगर ये वाला सपोर्ट लेवल जो है 6400 का अगर ये ब्रेक हो जाता है देन हमें बजाज फाइनेंस में again once in a year या वंस इन टू ईयर्स वाली अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। जो पहला इंपॉर्टेंट लेवल आपको अपने रेडार पे रखना है वो है 5800 का लेवल। उसके बाद अगर मैं बोलूँ तो अगला जो इंपॉर्टेंट लेवल आप अपने रेडार पर रख सकते हो वो रहेगा फोर्टी सिक्स हंड्रेड से फाइव थाउजेंड का जोन। 2020 का अगर आप इसका हाई देखो तो 4800, 4900 के अराउंड बना था एंड वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल बजाज फाइनेंस के लिए रहेगा। तो ये वाले सपोर्ट को आपको बिल्कुल अपने रेडार पर रखना है। अगर आ, मौका अच्छा हुआ, अगर अपॉर्चुनिटी अच्छी मिली तो हो सकता है बजाज फाइनेंस हमें 5000 के नीचे आता हुआ दिखे एंड वहाँ पे बिल्कुल भी बजाज फाइनेंस को मिस नहीं करना है। अगले पाँच से दस साल के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि इस टाइम पे अगर हम देखें तो अगले पाँच साल के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ऐसा लगता है कि फाइनेंस और बैंकिंग सेक्टर सबसे अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं कंपेयर टू अदर सेक्टर्स। उसका रीज़न है वैल्यूएशन, उसका रीज़न है उसका रीज़न है कि अभी भी जो उनका बुरा वक्त है पूरी तरीके से गुजरा नहीं है, तो अभी भी वो थोड़े से हमें अच्छे लेवल्स पे मिल रहे हैं एंड जब ये बुरा वक्त गुजरेगा तो वो हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से रैली दे सकते हैं। एंड अगर बजाज फाइनेंस की आप हिस्ट्री देखो तो जब भी इसका बुरा वक्त आया बजाज फाइनेंस ने अच्छा अच्छा करेक्शन हम लोगों को दिया है। अगर आप कोविड के टाइम पे देखो तो कोविड के टाइम पे हायर लेवल से बजाज फाइनेंस ऑलमोस्ट 60-65% तक हमें करेक्ट होता हुआ दिख रहा था, बट उसी के बाद अगर आप रैली देखो तो कितनी बढ़िया रैली भी बजाज फाइनेंस ने हमें दी थी। तो इसका कहने का मतलब यह है कि बजाज फाइनेंस थोड़ा हाई बीटा स्टॉक है, बड़े मूव देता है और उसी वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उनको अच्छे मौके इसमें मिलते रहते हैं। टाइम टू टाइम साल दो साल में एक बार अच्छा मौका ज़रूर मिलता है बजाज फाइनेंस में और उसको हमें मिस नहीं करना है। बजाज फाइनेंस के बाद सीधा हम लोग आ जाते हैं आज के आखिरी स्टॉक के ऊपर जो है बजाज फिनसर्व, जो कि ऑलमोस्ट आप कह सकते हो बजाज फाइनेंस के सिमिलर ही हमें stock market के अंदर चार्ट पैटर्न के हिसाब से मूव देता है। सिमिलर टू बजाज फाइनेंस ही हमें इसका ट्रेंड देखने को मिलता है। एंड अगर आप बजाज फाइनेंस में इन्वेस्ट कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको बजाज फाइनेंस के अंदर भी थोड़ा बहुत अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अभी अगर हम बजाज फिनसर्व की बात करें तो ये काफ़ी दिनों से 200 ईएमए पे अच्छा सपोर्ट ले रहा है, बट अगर मार्केट वीक रहता है, मार्केट में अगर गिरावट हमें कंटिन्यू होती हुई दिखती है, देन अगर हमें ये 15,000 का सपोर्ट लेवल ब्रेक होता हुआ दिखता है तो जो मेजर लेवल्स हैं जिन पे हमें नज़र रखनी है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए बाय करने के लिए, वो रहेगा पहला लेवल अप्रॉक्सीमेटली आप अपना 12,000 से 10,000 के जोन में रख सकते हो एंड ये सबसे मेजर लेवल रहेगा। एंड काफ़ी कम चांसेस हैं कि बजाज फिनसर्व हमें 10,000 के नीचे जाता हुआ दिखे, बट अगर 10,000 के नीचे जाता है देन वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी, बट वो काफ़ी काफ़ी रेयर चांसेस हैं कि 10,000 से नीचे जाता हुआ दिखे।
अगर टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड तक जाता हुआ दिखेगा तो डेफिनेटली बजाज फिनसर्व के अंदर हम लोग अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। Again Bajaj Finserv one of the fastest growing companies है इंडिया के अंदर, चाहे आप stock market के रिटर्न्स के हिसाब से देखो या कंपनी के फाइनेंशियल्स के बेसिस पे देखो, दोनों के बेसिस पे one of the best companies है जिन्होंने काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स हमें दिए हैं। तो ये पांच कंपनीज थी जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता था। अगेन काफ़ी सारे लोगों को शायद ये लगे यार ये तो बहुत ही बोरिंग कंपनीज है, ये तो हमें पहले से पता था, इसमें क्या नया बता दिया। बट बिलीव मी, जब मार्केट में करेक्शन आता है तो जो मार्केट लीडर्स होते हैं वही आपको सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं। एंड कुछ नई कंपनी ढूंढने के चक्कर में, कुछ नया करने के चक्कर में बहुत बार बहुत सारे इन्वेस्टर्स के साथ हुआ है कि वो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस कर देते हैं और बाद में उनको रिग्रेट होता है। तो कहते हैं कि जो सबसे बेसिक चीज़ होती है या जो सबसे ईजी चीज़ होती है ना, वही लोग करना भूल जाते हैं और वही लोग करना मिस कर देते हैं। और market is all about following the basics, following the discipline. तो अगर आप बेसिक चीज़ों भी डिसिप्लिन के साथ करते रहोगे तो ओवर द ईयर्स मार्केट आपको इतने बढ़िया रिटर्न्स देगा जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, और वो भी एकदम बोरिंग कंपनीज के साथ आपको वो रिटर्न्स मिलेंगे। तो सबसे पहले हमें अपने बेसिक्स को क्लियर करना है, उसके बाद हमें आगे की चीज़ों के ऊपर जाना है। तो जो फंडामेंटली अच्छी कंपनीज है, जो फंडामेंटली इतनी स्ट्रॉन्ग कंपनीज है कि जिनके अंदर अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर दो तो आपको डरने वाली कोई बात नहीं है, आपको डेली क्या इनफैक्ट वीकली भी प्राइस चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये पांच कंपनीज मुझे अच्छी लगी। आप जल्दी से चैट के अंदर मुझे बताओ कि इन पांच कंपनीज में से आपकी फेवरेट कंपनी कौन सी है। क्या वो पिडिलाइट है, क्या वो एशियन पेंट्स है, क्या वो हिंदुस्तान यूनिलीवर है, या वो बजाज फाइनेंस या फिनसर्व में से है। तो इन पांचों में से जो आपकी फेवरेट कंपनी है वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर डालो जल्दी से। एंड जल्दी से मुझे ये बताओ कि क्या इस तरीके से मुझे और ऐसी कंपनीज को शेयर करना चाहिए जो मेरी इन्वेस्टमेंट की वॉच लिस्ट के अंदर रहती है और मार्केट करेक्शन के ऊपर जिन पे मैं अपनी पैनी नज़र लगा करके बैठा हूँ कि अगर कोई भी अच्छा मौका मिले तो मैं उनके अंदर इन्वेस्ट करने के लिए देखूंगा। तो आज मैंने आपके साथ पांच कंपनी शेयर करी है, बट मेरी वॉच लिस्ट के अंदर बहुत सारी कंपनीज है, काफ़ी लंबी वॉच लिस्ट है मेरी। तो क्या इस तरीके से मुझे हर थोड़े थोड़े दिन के अंदर अपनी वॉच लिस्ट में से अलग अलग कंपनीज आपके साथ शेयर करनी चाहिए ताकि आप भी उन कंपनी को स्टडी कर सको एंड आप भी उन कंपनी को अपने रेडार पे रख सको। आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और अगर ये सब आपने कर दिया है तो जल्दी से जाकर के अपने ग्रुप्स के अंदर अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करो और इसी तरह हम लोग अपनी नॉलेज आपके साथ शेयर करते रहेंगे और आप हमें प्यार और सपोर्ट देते रहो। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।